हेलो फ्रेंड्स, मैं अनामिका, मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं एक अनोखी रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे हम देसी स्टाइल में भबड़ी कहते हैं। ये बिल्कुल कचौड़ी की तरह ही बनाया जाता है, पर खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, क्योंकि हम एकदम देसी स्टाइल में इंग्रेडिएंट्स इसमें डालेंगे। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे बच्चे बड़े सब पसंद करते हैं। यहाँ तक कि इसे ठंडा होने के बाद खाइए तो और मज़ेदार लगती है। इसे हम दही के साथ, रायते के साथ या हरी चटनी के साथ खा सकते हैं। फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए, जिससे हमें पता चल सके आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लग रही है। तो फिर चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। गैस पे हमने एक कढ़ाई ले लिया है, गैस को ऑन कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल को हमें अच्छे से गर्म होने देना है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरा को हम थोड़ा सा भुनने देंगे। अब हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच राई। साथ में डालेंगे हम कलौंजी, यानी कि हम लोग मंगरेला भी कहते हैं इसे। फोरन चटकने लगा है। अब हम लास्ट में डालेंगे थोड़ा सा हींग, यानी कि आधा चम्मच। फोरन चटक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े साइज़ प्याज, जिसे हमने बारीक बारीक काट लिया है। इसे भी हम डाल देंगे। प्याज को हम भूनेंगे, यानी कि हल्का ब्राउन होने तक हमें भूनना है। जब हम देसी स्टाइल में भबड़ी बनाते हैं तो फोड़न डालते हैं, तभी से खुशबू आना शुरू होने लगता है। अब हम हल्का सा प्याज को भूनेंगे, उसके बाद डालेंगे इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, जिसे हमने दरदरा कूट लिया है। और प्याज के साथ हम इसे भी भून लेंगे, जब तक कि ये दोनों का कच्चापन न चला जाए। आप देख सकते हैं अपना प्याज जो है अच्छे से भून चुका है, लहसुन भी भून गया है। फोरन के साथ में कितना सुंदर लग रहा है प्याज लहसुन भुना हुआ। हमने चम्मच चेंज किया क्योंकि वो चम्मच छोटा था।
अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी मटर। ये फ्रेश मटर है जिसे हमने पानी में बॉयल कर लिया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल मैश जा रहा है। तो हम इसे प्याज में डाल देंगे और इसको ऐसे प्रेस करते हुए हम चलाएँगे प्याज के साथ। मटर को हमने एक मिनट तक भून लिया है। अब हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर। अपनी भबड़ी चटपटी हो, इसके लिए हम एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च डालेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे डेढ़ चम्मच भी कर सकते हैं, क्योंकि फीलिंग थोड़ा तीखा तीखा हो तो भबड़ी हो, कचौड़ी हो, उसका टेस्ट बढ़िया आता है। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, साथ में हम नमक भी डाल देंगे। तो हम आधा किलो आलू इसमें ऐड करेंगे, उसी प्रमाण से हम नमक डालेंगे, तो आप अंदाज से डालिएगा। अब हम मटर के साथ मसाला को कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे। तो हमने मसाला भी भून लिया है। देख सकते हैं, हम जितना प्रेस कर रहे हैं उतना अपना मटर जो है मैश होते जा रहा है, क्योंकि इसे हमने बॉयल करके डाला था और ताज़ी मटर वैसे भी हल्का सा स्टीम कीजिए तो सॉफ्ट हो जाता है। तो हमने यहाँ पे मसाला, मटर सब भून लिया है। अब हम इसमें आलू ऐड करेंगे। तो आलू को डालेंगे। तो आलू को हमने उबाल के छिलके हटा लिए हैं। ये 500 ग्राम आलू है मेरा। अब हम एक एक आलू लेंगे और ऐसे मुट्ठी से प्रेस करते हुए मटर में छोड़ देंगे। ये भभरी जो है बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो ऐसे हम सभी आलू को मैश के डाल देंगे। अब हम मसाला को आलू के साथ अच्छे से मैश करेंगे। एकदम स्लो फ्लेम पे हम इसे दो मिनट तक सुखाएँगे, क्योंकि आलू में नमक डालने से थोड़ा सा मॉइस्चर आता है, यानी कि पानी छोड़ता है। उसे हम एकदम स्लो फ्लेम पे धीरे धीरे भूनते हुए हल्का ड्राई कर लेंगे। आलू को हमने मसाले के साथ मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अजवाइन, जिसे हमने हथेलियों पे क्रश कर लिया है।
अजवाइन के बिना तो भबड़ी का टेस्ट ही नहीं आता है। और साथ में हम थोड़ा सा इसमें काला नमक डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे चाट मसाला भी डाल सकते हैं। सारे इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद लास्ट में हम डालेंगे फ्रेश धनिया पत्ता। तो धनिया पत्ता को हमने धो के बारीक बारीक काट लिया है। तो इसमें हम डालेंगे ढेर सारा धनिया पत्ता। ये सारे देसी स्टाइल में जब हम पबड़ी बनाते हैं, सारे इंग्रेडिएंट्स इंपॉर्टेंट होता है। तभी वो गाँव वाली फीलिंग आती है भबड़ी का। अब हम सबको चलाते हुए मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करना है हमें। तो आपने देख लिया, हमने धनिया पत्ता, गरम मसाला सबके साथ में अच्छे से मिक्स कर लिया है आलू को। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर लेंगे और एक इसे प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए, क्योंकि कढ़ाई में ठंडा होने में टाइम लगता है। तो हमने आलू मसाला को अलग निकाल लिया है ठंडा होने के लिए। दस मिनट हो चुका है, ये ठंडा हो गया है। देखिए अब हमारा हाथ सह रहा है। तो चलिए हम इसे आटा में भरना बताते हैं। तो भवड़ी बनाने के लिए हमने आटा पहले ही लगा लिया था। ये आटा वैसे ही लगता है जैसे हम आलू पराठा के लिए लगाते हैं या कचौड़ी के लिए लगाते हैं। तो मैंने अलग से नहीं लगाया क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है। अब हम आटा की लोई तोड़ेंगे। तो हमें जितने बड़े बड़े साइज़ के बबड़ी बनाने हैं उतने बड़े बड़े तोड़ेंगे। इसे आप कचौड़ी भी कह सकते हैं, पर हमने इसे देसी स्टाइल में बनाया है तो नाम भी देसी दिया है भबड़ी। तो ऐसे हमने रोटी से थोड़ा बड़ा सा लोई ले लिया है। लोई को हम आटा से ऐसे डस्ट करेंगे और राउंड कर लेंगे। फिर इसे हम एक कटोरी का शेप दे देंगे दोनों अंगूठियों की मदद से। अब हम इसमें स्टफिंग डालेंगे। तो हमने जो आलू मटर की स्टफिंग फ्राई करके तैयार किया है, उसे डालेंगे। और दो अंगुलियों से ऐसे दबाते हुए अंदर की तरफ़ इसे करते हुए मुँह को ज्वाइंट कर लेंगे। एक्स्ट्रा आटा अगर आपका बचता है तो ऐसे तोड़ के निकाल दीजिए, दूसरे लोई में काम आ जाएगा। मुँह को हमने ज्वाइंट कर दिया। हथेलियों से इसे हमें हल्का सा ऐसे प्रेस कर देना है। तो ये अपनी भभड़ी आधी अधूरी तैयार हो गई। हम इसे हल्का सा आटा से डस्ट करेंगे और रोटी बनाने वाला एक चौकी लेंगे। उस पर रखते हुए एकदम हल्के हाथों से दो बार ही ऐसे और दो बार ऐसे करेंगे तो ये अपनी भभड़ी तैयार हो गई। अब हम गैस की तरफ़ चलेंगे।
गैस पे हमने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल अपना गरम हो चुका है। ऐसे हाथ करने पे आपको पता चल जाएगा कि तेल अपना गरम हुआ है कि नहीं। तेल हमें ज़्यादा नहीं गरम करना है, ना ज़्यादा ठंडा, एकदम मीडियम रखना है। अब हम ये भबड़ी को धीरे से ऐसे तेल में छोड़ देंगे और एक साइड से हम इसे एक से डेढ़ मिनट तक मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे। फिर मैं आपको दिखाऊँगी। तो अब हम एक बार इसे उलट लेंगे। आप देख सकते हैं कितना सुंदर दिख रहा है ये अपनी आलू मटर की भबड़ी। दूसरे साइड से भी हम एक से डेढ़ मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे। तो आप देख सकते हैं अपनी भभड़ी जो है एकदम फूल के इसका मुँह कितना अच्छा खुल गया है। यही भभड़ी की पहचान है कि अच्छे से अंदर से फूली हुई है। फिर हम दूसरे साइड से उलट के गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं दोनों साइड से अपनी कचौड़ी की कलर यानी कि भवड़ी की कलर एकदम ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसे टेढ़ा करते हुए एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये रही अपनी आलू मटर की भभड़ी। अब चलिए हम दूसरा बैच ऐसे ही डाल लेते हैं। तो हमने दूसरी कचौड़ी भी भर के तैयार कर ली है, यानी कि भभड़ी। हम धीरे से इसे तेल में छोड़ देंगे और सेम प्रोसेस से उलट पुलट के हम उसे फ्राई कर लेंगे। देख सकते हैं हर एक कचौड़ी की मुँह अपने आप फूल के फट जा रही है। यही पहचान है परफेक्ट कचौड़ी की। अच्छे से आटा तैयार करना, अच्छे से भरना, ये कचौड़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप देख सकते हैं दोनों साइड से ये अच्छे से ब्राउन यानी कि क्रिस्पी हो चुका है। अब हम इसे प्लेट में निकालते जाएँगे। ऐसे ही हम सभी कचौड़ियाँ तल लेंगे। गर्मा गर्म आलू मटर की कचौड़ी बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, आपने देख लिया इसे बनाना कितना आसान है और इसे हम देसी स्टाइल में बनाए हैं तो हम लोग गाँव में इसे भबड़ी नाम से जानते हैं तो इसका नाम हमने भबड़ी दिया है, यानी कि देसी स्टाइल में भबड़ी बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए, इसे बच्चे बड़े सभी पसंद करेंगे। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। ये दूसरे दिन आप खाइए तो और भी टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए, जिससे हमें पता चल सके हमारी रेसिपी आपको कैसी लग रही है। धन्यवाद।